फिर एक मंचले से तंग आकर चात्रा ने मौत को गले लगा लिया लड़की ने अपनी आखरी सा से गिनते हुए ये बताया कि मंचला ये वक कई महिनों से लड़की को तंग कर रहा था जब बरदाश्ट की सीमाओं का अंत हो गया तो उसने कैरोसिन डाल कर खुद को आग लगा लिया मद्ध प्रदेश के सागर जिले में कैन ठाना अंतरगत बरखेड़ा गाओं में रहने वाली बारवी किलास की एक छात्रा प्रियंका अहिरवार ने छेर चाल से तंग आकर मौत को गले लगा लिया छात्रा ने नायब तहसीलदार को मरणसन हालत में बयान दिये कि गाओं का ही एक युबग करण अहिरवार उसे पिछले कुछ दिनों से परिशान कर रहा था उसने एक दिन बस में भी उसके साथ छेर चाल की थी जिससे वो तंग आ गई थी लेकिन जब उसके सबर का बांद तूटा तो उसने मंगलवार को केरोसीन डाल कर खुद कुछी कर ली चात्रा सागर के MLB स्कूल में पढ़ाई कर रही थी इस मामले में मिर्तिका के मामा का कहना है कि उसने रात में तीन बज़े अपने उपर केरोसीन डाल कर आग लगा ली करण नाम का एक लड़का ही जो उसे दो-तीन महीने से परिशान कर रहा था बुद्वार को ग्रह मंत्री भूपिर सिंग पीड़िता के घर पहुंचे वदोशियों के खिलाब तुरंत कारवाई करने के साथ ही परिवार को आर्थिक मदद देने की बात कही इसने बचीने आत्मत्या की है आत्मत्या के कारणों की जाच हो रही है और जाच करके इसमें जो भी तत्ति सामने आएंगे उन तत्थों के आधार पर जो आवशक कारवाई है वो होगी अभी प्रारम्विक रूप से जो साक्षाय हैं वो साधार पर एक लड़के को करपतार किया गया है बाकी फूर्षताच और जाँ चल रहे हैं परिवार आर्थिक रूप से कंजोर परिवार है और बाकी मी बच्चियां हैं परिवार भी कंजोर हैं इसले इसमें मानिमुCC मतरी जीजि से बात करके जो संबा होगा और आर्थिक सायोगा उसको करेंगए वही टी आई बीम दुवेदी का कहना है कि मामला दर्ज कर आरोपी की तलाश की जा रही है जल्द ही आरोपी पुलिस की गिरफ्ट में होगा नीज बीके के लिए सागर से अनुज गौतम के साथ सर्जू पटेल की रिपोर्ट